आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। जी ट्वेंटी संस्कृति कार्य समूह की पहली बैठक का आज मध्यप्रदेश के खजुराहो में उद्घाटन हुआ। उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने कहा कि पारस्परिक संबंधों को बनाए रखने के लिए संस्कृति बहुत जरूरी है। संस्कृति राज्य केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी ने कहा कि सांस्कृतिक समानता और सद्भाव भारत की विरासत है। उन्होंने कहा कि वसुधैव कुटुम्बकम, एक पृथ्वी एक परिवार और एक भविष्य और अखंड मानवता की धारणा बहुत पुरानी है और भारत ने हमेशा इसका समर्थन किया है। श्रीमती लेखी ने जानकारी दी कि विदेश से 25 मूर्तियों को वापस लाया गया है। सांस्कृतिक कार्य समूह की पहली बैठक में विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। ये बैठक इस महीने की 25 तारीख तक चलेगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी, संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन हॉल खजुराहो में बुधवार को सांस्कृतिक संपत्ति की सुरक्षा और बहाली पर पोशाक खजाने की वापसी शीर्षक वाली प्रदर्शनी का उद्घाटन किया और री एड्रेस रिटर्न ऑफ ट्रेजर्स का विमोचन किया। गौरतलब है कि भारत सरकार द्वारा 2014 से 2022 तक दो सौ उनतीस देशों से ले जाई गई और विरासत से जुड़ी वस्तुओं की वापसी कराई गई है। उनमें से 25 प्रदर्शित की गई हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तीन मार्च को भोपाल प्रवास पर आएंगी। वे सातवें अंतर्राष्ट्रीय धम्म कॉन्फ्रेंस 2023 का शुभारंभ करेंगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज राष्ट्रपति के आगमन की तैयारियों की भोपाल में आयोजित बैठक में समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने राष्ट्रपति के आगमन के लिए जारी तैयारियों की राजकीय विमानतल पर समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने विधानसभा सत्र की तैयारियों के संबंध में भी वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बैठक ली। आज उज्जैन जिले के महिदपुर में राज्य स्तरीय रोजगार दिवस कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान स्वरोजगार प्रारंभ करने वाले युवाओं को विभिन्न योजनाओं के तहत स्वीकृति पत्रों का प्रतीकात्मक रूप से वितरण करेंगे। एमएसएमई विभाग के सचिव पी नरहरि ने बताया कि उज्जैन में होने वाले राज्य स्तरीय समारोह के साथ ही प्रदेश के सभी जिला मुख्यालयों पर भी कार्यक्रम होंगे। मुख्यमंत्री श्री चौहान कार्यक्रम से ही हरदा, अशोकनगर, कटनी और निवाड़ी जिले के एक एक हितग्राही से वर्चुअल संवाद करेंगे। राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री दुधारू गाय प्रदाय कार्यक्रम को संशोधित करते हुए मुख्यमंत्री दुधारू पशु प्रदाय कार्यक्रम के रूप में लागू किया है। कार्यक्रम में अब हितग्राही की मंशा के अनुसार दुधारू गाय के अलावा भैंस भी दी जा सकेगी। साथ ही कार्यक्रम का लाभ अब विशेष पिछड़ी जनजाति बैगा के साथ सहारिया और भारिया को भी मिलेगा। इन जनजातियों की कमजोर आर्थिक स्थिति को देखते हुए हितग्राही अंशदान की राशि पच्चीस प्रतिशत से घटाकर दस प्रतिशत कर दी गई है।
पशुपालन और डेयरी मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने कहा है कि प्रति पशुपालक दो दुधारू पशु गाय या भैंस दी जाएगी। वित्तीय वर्ष दो हजार बाईस तेईस और दो हजार तेईस चौबीस के लिए सात सौ पचास सात सौ पचास गाय भैंस प्रदाय का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसके लिए उनतीस करोड़ अठारह लाख रुपए का प्रावधान किया गया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश के सभी शासकीय प्राथमिक विद्यालय और माध्यमिक विद्यालयों में कक्षा दो से आठवीं तक के विद्यार्थियों के लिए जिला स्तरीय शैक्षिक ओलंपियाड आज प्रत्येक जिला मुख्यालय पर आयोजित किया जा रहा है। ये कल भी रहेगा। इस शैक्षिक ओलंपियाड के अंतर्गत जन शिक्षा केन्द्र स्तर की परीक्षा 19 जनवरी को प्रदेश के तीन हजार छप्पन परीक्षा केन्द्रों पर हो चुकी है। धार जिले के बाग थाना के अंतर्गत डेहरी मार्ग पर लोंगसरी पुलिया के पास जीप और दो बाइक की टक्कर में बाइक सवार एक बालिका और एक महिला सहित चार लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।